Hello everyone, welcome to newvlog. Do like, share and subscribe Rozana Routine. आज मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ फ्रेंड्स गणपति बप्पा मोरिया यानी कि गणेश चतुर्थी स्पेशल रेसिपी जो कि है गणपति जी की फेवरेट और वो है मोदक। तो कैसे बनाने हैं SUJI KE MODAK, वो भी घर पर मिनिमम इंग्रेडिएंट्स के साथ, ये देखने के लिए आप RozanaRoutine channel को कर लीजिए सब्सक्राइब और वीडियो को फुल वॉच करने के साथ लाइक एंड शेयर ज़रूर करें फ्रेंड्स। सबसे पहले इंग्रेडिएंट में मैंने ले ली है सूजी। सूजी ली है मैंने 200 ग्राम, साथ में ले लिया है मैंने दूध, आधा कप दूध, और ये लिया है Sugar Powder, और यहाँ बादाम, किशमिश, और ये ले लिया है कोकोनट, ड्राई कोकोनट। ये सारे ड्राई फ्रूट्स हैं जो हम स्टफिंग के लिए यूज़ करेंगे हमारे मोदक की स्टफिंग के लिए। तो सबसे पहले हम फ्रेंड्स पैन में घी ले लेते हैं। दो बड़े चम्मच घी ले लिया है मैंने नॉन स्टिक पैन में। इसको अच्छे से मेल्ट करने के बाद मैं इसमें सूजी ऐड कर दूंगी फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, गणेश चतुर्थी पर गणपति बप्पा के फेवरेट मोदक ना बनाए तो क्या बनाया फ्रेंड्स। तो हमने आपके लिए बहुत ही आसान SUJI KE MODAK लेके हाजिर हो गए हैं। तो अब हमने सूजी ऐड कर दी है फ्रेंड्स अपने पैन में। इसको तब तक चलाते रहना है जब तक हमारी सूजी अच्छे से भून नहीं जाती और इसका बहुत ब्यूटीफुल सा कलर नहीं आ जाता फ्रेंड्स। गणपति बापा के मोदक जो है बहुत ही ज़्यादा फेवरेट हैं, तो हम कोशिश करते हैं कि हमारे घर भी बप्पा इस बार भी आए हैं तो हमें बहुत खुशी है, तो हम उनके फेवरेट मोदक ज़रूर बना रहे हैं फ्रेंड्स। अगर आप भी बनाना चाहते हैं तो हमारी रेसिपी ज़रूर फॉलो करें फ्रेंड्स। इसे बनाना है बहुत ही आसान और ये बहुत ही टेस्टी बनते हैं मोदक फ्रेंड्स। ज़्यादातर फ्रेंड्स ये जो त्यौहार है ये महाराष्ट्र में बहुत ज़्यादा फेमस है, लेकिन अब तो हर जगह मनाया जाता है और ज़्यादातर लोग अपने घर पर लेके आते हैं। इनको शुभ माना जाता है गणपति बप्पा को। तो उनकी फेवरेट मिठाई है मोदक, जिसे हम बनाना सिखा रहे हैं आपको। I hope आपको ये रेसिपी ज़रूर अच्छी लगे। अगर अच्छी लगे तो अच्छा सा कमेंट कीजिए। वीडियो को फुल वॉच करने के बाद उसको लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें RozanaRoutine को with bell icon. Bell icon पर क्लिक करने से हमारी वीडियो को नोटिफिकेशन, जो भी वीडियो हम अपलोड करते हैं, आपको बहुत जल्दी शो हो जाएगा आपके मोबाइल के ऊपर और आप फटाफट देखिए जाके। अब हमने ऐड कर दिया है सूजी को थोड़ा सा भूनने के बाद मिल्क। मिल्क के बाद ही हमने साथ ही साथ ऐड कर दिया Sugar Powder, जो हम पिन्नी या पंजीरी बनाने के लिए यूज़ करते हैं, वो ऐड कर दिया है हमने। ये देखिए बहुत ही मज़ेदार लग रहे हैं फ्रेंड्स। अभी हमारे अभी हम सूजी को अच्छे से भूनते हैं फ्रेंड्स। ये एक तरह से जब एकदम से इकट्ठी हो जाएगी ना, जुड़ जाएगी, तो पता चल जाएगा हमारी सूजी अच्छा से भून गई है। कौन-कौन अपने घर मोदक बनाता है, तो थोड़े से कलर के लिए हमने हल्दी यूज़ की है, थोड़ी सी हल्दी। आप लोग सोच रहे होंगे कि हल्दी क्यों यूज़ करें, क्योंकि हल्दी तो हम जो नमकीन डिशेस होते हैं उनमें यूज़ करते हैं। अगर आपके पास केसर है तो फ्रेंड्स दूध में थोड़ा सा केसर दूध में भिगो कर रख सकते हैं, थोड़े से दूध में, तो वो भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन आप चाहें तो हल्दी भी यूज़ कर सकते हैं। आपको पता चल जाएगा हमारी हल्दी यूज़ करने से हमारे मोदक का कलर कितना अच्छा आया है। बहुत ही बढ़िया बने हैं फ्रेंड्स हमारे ये मोदक, आप भी ज़रूर बनाइएगा। इसे बनाना है बहुत बहुत आसान। किस किस को मोदक पसंद है, कौन कौन इस किस किस के घर पर गणपति बाप्पा जी इस गणेश चतुर्थी पधारे हैं, कमेंट में ज़रूर हमारे साथ शेयर करें। और कौन कौन बताता है मोदक। फ्रेंड्स मोदक की बहुत तरह के तरीके होते हैं बनाने के, जैसे कि स्टीम्ड मोदक होते हैं, फ्राइड मोदक होते हैं, स्टफ्ड मोदक होते हैं, बहुत तरह के मोदक होते हैं, राइस के आटे के मोदक होते हैं। बहुत ही मज़ेदार मज़ेदार मोदक की रेसिपीज़ होती हैं। मुझे मोदक अच्छे लगते हैं क्योंकि बप्पा को भी अच्छे लगते हैं, गणपति बप्पा को, तो हमने उनके भोग के लिए तैयार किए हैं। आप भी ज़रूर बनाइए अपने घर पर, जिसने नहीं बनाए, जिसने कभी भी नहीं बनाए वो भी कमेंट करके बताए और हमारी रेसिपी देखकर ज़रूर ज़रूर बनाए फ्रेंड्स ये मोदक। गणपति बप्पा मोरया, मंगल मूर्ति मोरया। फ्रेंड्स आप खुद खाइए, अपने दोस्तों को खिलाइए, जो भी गणपति आपके घर आए हैं उनके दर्शन करने के लिए आते हैं, उनको प्रसाद के रूप में ये मोदक खिला सकते हैं फ्रेंड्स। इन्हें बनाना है बहुत ही ज़्यादा आसान। ये देखिए ऑलमोस्ट हमारी जो सूजी है ये हो चुकी है। अब मैं इसमें डाल दूँगी थोड़े से रोज़ पेटल्स। ये ड्राई रोज़ पेटल्स हैं जो मैंने पहले से ही फ्रेंड्स रोज़ को इकट्ठा, पेटल्स को इकट्ठा करके, तो ड्राई रोज़ पेटल्स, इनसे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है और टेस्ट भी आता है, तो मैंने रोज़ पेटल्स भी ऐड कर दिए। अगर आपके पास केसर है तो आप केसर ऐड कर सकते हैं। तो देखिए ये हमारी जो पिट्ठी की, पिट्ठी नहीं कह सकते, जो हमारा बेस है ना, जिसमें हमने स्टफिंग भरनी है वो तैयार है। स्टफिंग के लिए मैंने कोकोनट को ग्रेट कर लिया है और जो ड्राई फ्रूट्स हैं उनको कट कर लिया है। ये देखिए चॉप कर लिया है। अब मैं क्या करूँगी, थोड़ा सा ड्राई रोस्ट कर लूँगी अपने कोकोनट को। कोकोनट के साथ साथ अपने ड्राई फ्रूट को ड्राई रोस्ट करें, क्योंकि मैंने उसी बर्तन में कर रही हूँ जिसमें मैंने अपनी सूजी तैयार की थी, उसी बर्तन में मैं सारा कुछ कर रही हूँ। ये जो ड्राई फ्रूट है ये मैं स्टफ़ करूँगी अपने उसमें। इसे हम मैजिकल मोदक भी कह सकते हैं क्योंकि फ्रेंड्स जब बाहर से देखते हैं तो किसी को पता नहीं चलता कि ये स्टफ्ड मोदक हैं। बहुत ही मज़ेदार लग रहे हैं मुझे तो ये मोदक। आपको कैसे लगे फ्रेंड्स कमेंट में ज़रूर ज़रूर शेयर कीजिएगा हमारे साथ, और आपको हमारी वीडियोस कैसी लगती हैं ज़रूर बताइएगा। और गलत कमेंट करने से ज़रूर बचें फ्रेंड्स, हमें किसी की भी वीडियो पर जाके गलत कमेंट नहीं करने चाहिए, अच्छे अच्छे कमेंट करने चाहिए, पॉजिटिविटी फैलानी चाहिए ताकि जो वीडियो बनाने वाला है उसको भी अप्रिसिएशन मिले फ्रेंड्स। तो मैं आप सबको ये हिदायत देती हूँ कि आप सब भी किसी की भी वीडियो पर जाते हैं तो अच्छे अच्छे कमेंट करें, गलत कमेंट ना करें और वीडियो को लाइक करके शेयर ज़रूर करें।
क्योंकि किसी भी वीडियो को बनाने में, कुकिंग करने में भी किसी की बहुत मेहनत लगती है, तो हमें किसी के भी चैनल पर जाके गलत कमेंटिंग नहीं करनी चाहिए। जो भी पीछे से आवाज़ आ रही है फ्रेंड्स, उसको इग्नोर करें। तो जो मैंने बेस तैयार किया था सूजी का, अब मैं उसकी छोटी छोटी पूरियाँ सी बना लूँगी अपने हाथ से ही फ्रेंड्स। ये आप देख सकते हैं, हाथ से ही फैलाकर मैं छोटी छोटी सी पूरियाँ तैयार कर रही हूँ। इस छोटी छोटी पूरियों में जो मैंने ऑलरेडी बनाई हुई स्टफिंग है, जिसमें मैंने grated coconut, almonds and raisin डाली है, वो इसमें मैं स्टफ़ कर लूँगी। बहुत ही मज़ेदार बनने वाली है फ्रेंड्स ये रेसिपी। देखिए इसमें मैं थोड़ा सा अपना मिक्सचर डाल दूँगी, बहुत ही मज़ेदार से। अब मैं इसको अच्छी से ध्यान से बंद कर दूँगी। इसे बनाना है बहुत आसान फ्रेंड्स, अपने हाथ की सहायता से बना सकते हैं। हमने तो अपने हाथ से इसको डिज़ाइन का रूप दे दिया। अगर आप चाहें तो मोल्ड में भी बना सकते हैं, आसानी से मोल्ड मिल जाता है आजकल बाज़ार में। क्रॉकरी की दुकान दुकान पर अगर आप जाकर कहेंगे कि मोदक बनाने का मोल्ड, जैसे कि समोसा बनाने का, गुजिया बनाने का मोल्ड मिलता है, उसी तरह से मोदक बनाने का भी मोल्ड मिलता है। अगर आप चाहें तो हाथ से बना सकते हैं। देखिए हम हाथ से आपको बनाना सिखा रहे हैं, इसे बनाना है बहुत ही आसान। तो देखिए आप फोक से इसमें डिज़ाइन भी बना सकते हैं। मैंने फोक ले लिया है और मैं फोक से अपने मोदक में डिज़ाइन भी बना रही हूँ। देखिए कितना प्यारा हमारा मोदक घर पर बिना मोल्ड के भी तैयार हो रहा है। अगर आपसे नहीं बन रहा है तो आप मोल्ड के सहायता से भी बना सकती हैं फ्रेंड्स। हमने सारे मोदक अपने इसी तरह से तैयार किए हैं फ्रेंड्स, हाथ से ही बनाए हैं, मोल्ड से नहीं। हम हर बार कुछ अलग करने की कोशिश करते हैं, इस बार मोदक थोड़े अलग तरीके से बनाए हैं हमने। आप बताइए आपको हमारे मोदक कैसे लगे, कमेंट में ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स। इसी तरह से मैं अपने सारे मोदक तैयार कर लूँगी फ्रेंड्स। देखिए कितने प्यारे बने हैं हमारे मोदक। देखिए मैं आपको दोबारा से बताती हूँ कि हमने हाथ से कैसे बनाए हैं। एक छोटी सी पूरी बेल लेनी है, उस पूरी में मैं अपना स्टफ्ड जो सामान है, जिसमें कोकोनट है ग्रेटेड, दाखा है, जिसे हम किशमिश भी कहते हैं, पंजाब में ज़्यादातर दाखा कहते हैं हम इसे। देखिए इसको फोल्ड कर लेना है, मोदक की शेप दे देनी है, बिल्कुल वैसे ही जैसे हम रोटी आलू की बनाते हैं ना, स्टफ़ करके उसको थोड़ा सा, बस उसको थोड़ा सा ऊपर की तरफ ले लेना है। इसे बनाना है बहुत ही ज़्यादा आसान। आपको कैसी लगती है हमारी वीडियो कमेंट में ज़रूर बताया। और मैं सभी व्यूअर्स का धन्यवाद करना चाहूँगी जो हमारी वीडियो पर बहुत अच्छे अच्छे कमेंट करते हैं। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया फ्रेंड्स, अच्छे अच्छे कमेंट करते हैं, हमारी वीडियो देखते हैं। मेरा दिल से आपको बहुत बहुत शुक्रिया my dear friends. मुझे बहुत खुशी होती है जब आप हमारी वीडियो पर अच्छे अच्छे कमेंट करते हैं। Thank you so much. आपकी वजह से ही हमें अप्रिसिएशन मिलती है, हम ऐसे अच्छी अच्छी वीडियो बना पाते हैं। ये देखिए फोक से कितना अच्छा डिज़ाइन हमने घर पर ही बना लिया बिना मोल्ड की सहायता से। देखिए मैंने मोदक सारे इसी तरह से तैयार कर लिए हैं, मैंने सर्व कर लिए हैं अपने मोदक को एक एक बर्तन में। ऊपर से मैंने थोड़ा सा कोकोनट और ड्राई फ्रूट ग्रेट कर जो ग्रेट किया हुआ था उससे गार्निशिंग कर ली है। देखिए कितना ज़्यादा प्यारा लग रहा है मेरा मोदक। गणपति पापा की मदद से बहुत ही प्यारे मोदक तैयार हो गए हैं। अब उनको भोग लगाएंगे हम इन मोदक का। <laughs> देखिए बहुत ही प्यारे लग रहे हैं ये मोदक। आपको कैसे लगे कमेंट में ज़रूर बताइए। किस किस के मुंह में पानी आया। आप भी अपने घर पर ज़रूर बनाइए ये मोदक की रेसिपी और कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताइए। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल rozana routine को सब्सक्राइब कीजिए। आपका बहुत बहुत शुक्रिया फ्रेंड्स। इस गणेश चतुर्थी खुश रहिए, हैप्पी रहिए। Bye bye.